नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज हम February महीने के सारे के सारे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को कवर करेंगे। इससे पहले हमने जनवरी महीने के सारे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को भी कवर किया है, जिस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पूरे February महीने के जितने भी इंपॉर्टेंट currentaffairs हैं जो आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट हैं, उन सारों को हम इस वीडियो में कवर करेंगे। आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। Polity, history, economy, GK, Geography, science, environment and ecology की तमाम Videos को देखने के लिए एक बार हमारे Playlists को जरूर चेक करिएगा। मैं मानता हूँ ये वीडियो थोड़ी लंबी होने वाली है, लेकिन आप सब जानते हैं currentaffairs हर एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, तो इसलिए ये वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, इससे आपको क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले, who recently announced his retirement from all forms of cricket? निम्नलिखित में से कौन ऐसा व्यक्ति है जिसने अपने क्रिकेट के जितने भी फॉर्म्स होते हैं उन सबसे रिटायरमेंट ले ली? तो इसका राइट आंसर है मुरली विजय। ये है मुरली विजय जिन्होंने अभी हाल ही में जितने भी फॉर्म्स है क्रिकेट के उस सारों से रिटायरमेंट ले ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on what date is World Leprosy Day observed in 2023? 2023 में निम्नलिखित में से कौन सा वो दिन था जब वर्ल्ड लेप्रोसी डे मनाया गया? तो इसका राइट आंसर है जनवरी 29। 29 जनवरी को वर्ल्ड लेप्रोसी डे मनाया गया। देखिए, हर साल जो लास्ट संडे होता है जनवरी का, उस दिन वर्ल्ड लेप्रोसी डे मनाया गया। तो इस बार 2023 का जो जनवरी था उसका लास्ट संडे कब था? 29 को, तो इसलिए 29 को वर्ल्ड लेप्रोसी डे मनाया गया। ये एक इंटरनेशनल डे है। इसका एम क्या है? ये एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है उन लोगों को सेलिब्रेट करने के लिए जिन्होंने लेप्रोसी को एक्सपीरियंस किया है। इसके साथ साथ ये जो लेप्रोसी बीमारी है इसके लिए ये लोगों के बीच में अवेयरनेस फैलाने का काम करता है और किस प्रकार से हम लेप्रोसी से रिलेटेड जितने भी स्टिग्मा और डिस्क्रिमिनेशन हैं उनको ख़त्म कर सकें। जिन लोगों को लेप्रोसी होती है उन लोगों के साथ काफ़ी स्टिग्मा जुड़ जाते हैं, कई जगह पे उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन होती है, तो वो जो डिस्क्रिमिनेशन है उसे ख़त्म करने का काम और उसके लिए अवेयरनेस करने का काम भी वर्ल्ड लेप्रोसी डे करता है। ये जो लेप्रोसी है ये है क्या? देखिए, ये क्रॉनिक इन्फेक्शियस डिजीज़ है जो कि एक बैक्टीरिया से होती है जिसका नाम है मायोबैक्टीरियम लेप्रियाई। ये डिजीज़ प्रीडोमिनेंटली स्किन और जो पेरिफेरल नर्व्स होती हैं उन्हें अफेक्ट करती है। जैसे कि आप इस व्यक्ति को देख सकते हैं, इसकी स्किन जो है इसे इस बीमारी ने अफेक्ट किया हुआ है। अगर इस बीमारी को समय रहते ट्रीट ना किया जाए तो ये बीमारी प्रोग्रेसिव हो जाएगी और इसमें परमानेंट डिसेबिलिटीज इसकी वजह से आ सकती हैं। अब ये जो बैक्टीरिया है ये ड्रॉपलेट्स, जैसे मान लो थूक दिया या फिर छींक मार दी, तो नोज और माउथ से जो ड्रॉपलेट्स होती हैं, एक जो बीमार व्यक्ति है उसके नाक से उसके मुंह से जो ड्रॉपलेट्स होंगी और उसके बगल में अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो बिल्कुल हष्ट-पुष्ट है या उस व्यक्ति में लेप्रोसी नहीं है, तो फिर ये जो बैक्टीरिया है ये नाक से मुंह से यानी जो ड्रॉपलेट्स होती हैं उससे माध्यम से जो स्वस्थ आदमी है उसके अंदर पहुंच जाएगा। खासकर ऐसे व्यक्ति से जो अनट्रीटेड है यानी उसकी जो बीमारी है उसका उसने इलाज नहीं कराया है। अब लेप्रोसी जो है ये क्यूरेबल डिजीज़ है, इसके लिए मल्टी ड्रग थेरेपी का एमडीटी का यूज़ किया जाता है। तो मल्टी ड्रग थेरेपी से जो लेप्रोसी बीमारी है इसको ठीक किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which IIM is ranked as the top MBA college in India? निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा आईआईएम है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट है, जो इंडिया का टॉप एमबीए कॉलेज जिसको रैंक मिला है? तो इसका राइट आंसर है आईआईएम अहमदाबाद। आईआईएम अहमदाबाद को टॉप एमबीए कॉलेज का रैंक जो है वो मिला है भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has Puma India signed as their brand ambassador?
आप जानते हैं ये बड़े-बड़े जितने भी ब्रांड होते हैं ये एक किसी न किसी व्यक्ति को, जो पॉपुलर व्यक्ति होता है, उसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाते हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा व्यक्ति है जिसे प्यूमा इंडिया ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो इसका राइट आंसर है हरमनप्रीत कौर। ये है हरमनप्रीत कौर, इनको प्यूमा इंडिया ने ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which country invited Indian tech professionals during a lay off season. अब आप सब जानते हैं बड़ी-बड़ी कंपनियां जो हैं वहां पे ले ऑफ हो रहा है, यानी वहां पे जो लोग हैं, जो एम्प्लॉय हैं, उनको निकाला जा रहा है। तो ऐसे में जो इंडियन टेक प्रोफेशनल्स हैं जिनको ले ऑफ सीजन में जिन्हें निकाला जा रहा है, उसमें निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा देश है जो उन इंडियन टेक प्रोफेशनल्स को इन्वाइट कर रहा है कि आपको अगर बाकी देशों की कंपनीज निकाल रही हैं तो आप कोई दिक्कत नहीं, हमारे पास आइए। तो इसका राइट आंसर है फिनलैंड। फिनलैंड वो देश है जो इंडिया के जो टेक प्रोफेशनल्स हैं ले ऑफ के सीजन में जब उनको निकाला जा रहा है तो ये देश है जो उन्हें इन्वाइट कर रहा है। देखिए ये है फिनलैंड, इसके बगल में स्वीडन है, नॉर्वे है, यहाँ पे रशिया है। ये जो देश है ये है फिनलैंड। फिनलैंड की कैपिटल है हेलसिंकी, फिनलैंड की करेंसी है द यूरो। और इस समय जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो यहाँ के प्राइम मिनिस्टर है सना मिरेला मैरीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which country did GRSE and Rolls Royce sign an MOU, memorandum of understanding for manufacturing marine engines. किस देश में जीआरएसई और रोल्स रॉयस ने एक MOU, memorandum of understanding sign किया है वहां पे मैरीन इंजन्स को मैन्युफैक्चर करने के लिए, बनाने के लिए? तो इसका राइट आंसर है इंडिया। इंडिया में जीआरएसई और रोल्स रॉयस ने एमओयू साइन किया है मैरीन इंजन्स को मैन्युफैक्चर करने के लिए। अब देखो जीआरएसई की फुल फॉर्म क्या है, Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited. इसे ही जीआरएसई एब्रीविएट किया जाता है। ये भारत की लीडिंग शिपयार्ड है जो कहाँ लोकेटेड है, कोलकाता में। सवाल पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से बताइए जीआरएसई कहाँ लोकेटेड है, तो कोलकाता में लोकेटेड है। ये क्या करती है, ये कमर्शियल जो नेवल वेसल्स हैं उन्हें बनाती है, उन्हें रिपेयर करती है। बिल्ड और repair commercial and naval vessels. जो कमर्शियल और नेवल वेसल्स होती हैं उन्हें ये बनाती है, बिल्ड करती है और रिपेयर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been appointed as the first CEO, पहला CEO of Gujarat maritime cluster. भाई अभी हाल ही में कौन सा व्यक्ति जो है निम्नलिखित में से वो गुजरात मैरीटाइम क्लस्टर का पहला सीईओ नियुक्त हुआ है? तो इसका राइट आंसर है माधवेंद्र सिंह, ऑप्शन डी। माधवेंद्र सिंह जो है उन्हें गुजरात मैरीटाइम क्लस्टर का पहला सीईओ नियुक्त किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which state has Woxsen University launched project aspiration to empower adolescent girls of standard 9 to 12 of model schools and junior college. निम्नलिखित में से कौन सा ऐसी स्टेट है जहां के जो मॉडल स्कूल्स हैं और जो जूनियर कॉलेजेस हैं उनकी नाइन्थ से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक की जो एडोलिसेंट गर्ल्स हैं उन्हें एम्पावर करने के लिए, सशक्त करने के लिए वॉक्सन यूनिवर्सिटी ने प्रोजेक्ट एस्पिरेशन की शुरुआत करी है। आपको बताना है निम्नलिखित में से वो कौन सी स्टेट है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी तेलंगाना। तेलंगाना वो स्टेट है जहां पे वॉक्सन यूनिवर्सिटी ने प्रोजेक्ट एस्पिरेशन को लॉन्च किया है। वहां की नाइन्थ टू ट्वेल्थ में पढ़ने वाली जो एडोलिसेंट गर्ल्स हैं मॉडल स्कूल्स और जूनियर कॉलेजेस की, उन्हें एम्पावर करने के लिए, सशक्त करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been named as the new vice chief of air force? Air force के नए वाइस चीफ कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर ए पी सिंह है। ये हैं ए पी सिंह जो एयरफोर्स के नए वाइस चीफ नेम्ड हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which state will Bio Asia 2023 the global event be hosted? Bio Asia 2023 जो कि एक ग्लोबल इवेंट है वो निम्नलिखित में से कौन सी स्टेट में होस्ट किया जाएगा, यानी कौन सी स्टेट में ये इवेंट होगा? तो इसका राइट आंसर भी तेलंगाना है। तेलंगाना में बायो एशिया 2023 ग्लोबल इवेंट होस्ट किया जाएगा। ये ग्लोबल इवेंट है जिसे तेलंगाना होस्ट करेगा और इसके साथ साथ जो यूके है, यूनाइटेड किंगडम, वो इसका पार्टनर कंट्री होगा यूनाइटेड किंगडम, जहां पे भारतीय मूल के आज के समय प्रधानमंत्री हैं ऋषि सुनाक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which company has been the top selling car maker in the world for the third consecutive year? आपको पता है गाड़ियां बनाने के अलग-अलग कंपनीज हैं। निम्नलिखित में से आपने बतानी है वो कौन सी ऐसी कंपनी है जिसने सबसे ज़्यादा दुनिया में कारें अपनी बेची, गाड़ियां जिसकी बिकी, और वो भी थर्ड कंसेक्यूटिव ईयर में, यानी जो टॉप सेलिंग कार मेकर है पूरी दुनिया में, जो लगातार तीसरे सालों से उस स्थान पर है, यानी लगातार तीसरे सालों से पूरी दुनिया में इसी कंपनी की जो गाड़ियां हैं वो सबसे ज़्यादा बेची जा रही हैं। तो इसका राइट आंसर है Toyota. Toyota consecutively third year में दुनिया की टॉप सेलिंग कार मेकर जो है वो बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state CM announced a monthly allowance for unemployed youth? जो बेरोजगारी भत्ता है, जो अनएम्प्लॉयड है, जिसके पास कोई नौकरी नहीं है, उसे मंथली अलाउंस यानी बेरोजगारी भत्ता देने की जो अनाउंसमेंट है वो निम्नलिखित में से किस स्टेट के मुख्यमंत्री ने करी है? तो इसका राइट आंसर है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने अनाउंस किया है कि उनके स्टेट में जितने भी अनएम्प्लॉयड यूथ हैं उन्हें मंथली अलाउंस जो है वो दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state chief minister announce the capital will be shifted to Visakhapatnam? निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी स्टेट के मुख्यमंत्री ने अभी हाल ही में अनाउंस किया कि हम अपनी कैपिटल को विशाखापट्टनम में शिफ्ट कर लेंगे? तो इसका राइट आंसर है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री ने अभी हाल ही में अनाउंस किया है कि हम अपनी कैपिटल को विशाखापट्टनम में शिफ्ट कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which city was the thirtieth national child science congress held? निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी सिटी है जहां पे थर्टीएथ तीसवीं नेशनल चाइल्ड साइंस कांग्रेस हुई? तो इसका राइट आंसर अहमदाबाद है। अहमदाबाद में thirtieth national child science congress जो है वो हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government launch Samagra Shiksha Abhiyan campaign? निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी स्टेट है जिसकी सरकार ने समग्र शिक्षा अभियान कैंपेन को लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर है option C, that is Uttar Pradesh. Uttar Pradesh ने अभी हाल ही में समग्र शिक्षा अभियान कैंपेन को लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country will host the fifteenth BRICS summit in August 2023? अगस्त 2023 में निम्नलिखित में से कौन सी ऐसा देश है जहां पे ब्रिक्स सम्मेलन, जो पंद्रहवां ब्रिक्स सम्मेलन है वो होगा? तो इसका राइट आंसर है South Africa. Option C, South Africa में अगस्त 2023 में पंद्रहवां ब्रिक्स सम्मेलन जो है, समिट जो है वो होस्ट किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which date is the world interfaith harmony week observed? आपने बताना है निम्नलिखित में से वो कौन सी तारीखें हैं जिनके बीच में वर्ल्ड इंटरफेथ हार्मनी वीक, एक पूरा हफ्ता है जो वर्ल्ड इंटरफेथ हार्मनी के लिए ऑब्जर्व किया जाता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, एक से सात February के बीच world interfaith harmony week observe किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is the rising day of Indian coast guard observed? Indian coast guard का राइजिंग डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या है? First February. एक February को इंडियन कोस्ट गार्ड का राइजिंग डे ऑब्जर्व किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country launch the domestic card scheme AfriGO to boost its cashless economy? निम्नलिखित में से कौन सा वो देश है जिसने एक डोमेस्टिक कार्ड स्कीम जिसका नाम है एफ्रीगो उसे लॉन्च किया है अपने देश में कैशलेस इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, नाइजीरिया। नाइजीरिया ने अभी हाल ही में एक डोमेस्टिक कार्ड स्कीम एफ्रीगो को लॉन्च किया है जो कि कैशलेस इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए लॉन्च की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which bank issue the sovereign green bond for the first time for green projects? Green projects के लिए निम्नलिखित में से कौन सा वो बैंक है जिसने पहली बार सॉवरन ग्रीन बॉन्ड को इशू किया है? तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है option C, that is RBI, Reserve Bank of India. Reserve Bank of India ने अभी हाल ही में ग्रीन प्रोजेक्ट्स के लिए पहली बार सॉवरन ग्रीन बॉन्ड्स को इशू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which country was the former PM Manmohan Singh conferred a life time achievement honour? निम्नलिखित में से कौन सा वो देश है जहां पे हमारे देश के जो पूर्व प्रधानमंत्री हैं सरदार मनमोहन सिंह जी, उन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर जो है वो मिला है? तो इसका राइट आंसर है option D, that is UK, United Kingdom. United Kingdom ने अभी हाल ही में हमारे ex prime minister Manmohan Singh ji को लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which state will Woxsen University launch the project aspiration for girls? अभी इसको हमने ऑलरेडी देख लिया है, इसका राइट आंसर क्या है? तेलंगाना। इस प्रकार के बीच बीच में क्वेश्चंस को रिपीट किया जाता है ताकि आपको एक बार दोबारा वो जो हमने पहले देखा है उसे रिवीजन हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state tableau was adjudged the best in the Republic Day parade by the panel of जजेस? निम्नलिखित में से कौन सी वो स्टेट है जिसका जो रिपब्लिक डे का टैबलू था उसे बेस्ट टैबलू जो है वो माना गया है जो जजेस थे, जजेस का पैनल था उसके द्वारा? तो इसका राइट आंसर है उत्तराखंड। उत्तराखंड स्टेट का जो टैबलू था उसको बेस्ट टैबलू माना गया है रिपब्लिक डे परेड में 2023 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which countries archaeological survey will launch the Smarak Mitra Yojana? निम्नलिखित में से कौन सा देश है जिसका आर्कियोलॉजिकल सर्वे जो है वो स्मारक मित्र योजना को लॉन्च करेगा? तो इसका राइट आंसर इंडिया है। इंडिया का जो हमारा एएसआई है यानी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया वो लॉन्च करेगा स्मारक मित्र योजना को। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने अभी हाल ही में ओडिशा के एक क्षेत्र है वहां पे बुद्धिस्ट स्कल्पचर्स निकले हैं, तो उस एरिया को भी अब वो अपने अंडर लेने की बात कर रहा है जहां पर खोंडलाइट स्टोन की माइनिंग होती है। इस टॉपिक को हमने एक अलग वीडियो में कवर किया है, आप देख सकते हैं ओडिशा में बुद्धिस्ट स्तूपास निकले हैं और अब वहां पे जो एएसआई है वो उसको अपने अंडर लेने की बात कर रही है, लेकिन वहां पे कंसर्न क्या है कि जिस एरिया में वो निकले हैं उस एरिया में खोंडलाइट स्टोन की माइनिंग होती है जो कि उड़ीसा की अबाधा स्कीम जो है उसके लिए यूज की जाती है। इसको हमने विस्तार से उस वीडियो में कवर किया है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको एक बार जरूर देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country has launch the Debbie Hockley medal to honour women cricketers? Women cricketers को ऑनर करने के लिए किस देश ने डेबी हॉकली मेडल जो है इसे लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन B New Zealand. New Zealand वो देश है जिसने डेबी हॉकली मेडल को लॉन्च किया है वुमेन क्रिकेटर्स को ऑनर करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the growth rate of Indian economy in 2023-24 as predicted by the economic survey. देखिए, बजट से पहले हमेशा इकोनॉमिक सर्वे आता है। इकोनॉमिक सर्वे में हर साल प्रिडिक्ट किया जाता है कि हमारी जो इकोनॉमी है वो इतनी दर से ग्रो करेगी। तो अब सवाल है कि 2023-24 के लिए जो इकोनॉमिक सर्वे आया है उसमें जो Indian Economy है उसकी ग्रोथ रेट कितनी बताई गई है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी 6.5%। तो 6.5% प्रेडिक्शन है जो हमारी ग्रोथ रेट है Indian Economy की इकोनॉमिक सर्वे के द्वारा। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली सवाल पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government started the Arohini Pahal training programme. निम्नलिखित में से वो कौन सी स्टेट है जिसने अपने स्टेट में आरोहिणी पहल ट्रेनिंग प्रोग्राम को लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश ने आरोहिणी पहल ट्रेनिंग प्रोग्राम को लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which international Kolkata book fair was recently inaugurated. कौन सा संस्करण था कोलकाता बुक फेयर का जिसे अभी हाल ही में इनॉग्रेट किया गया है, जिसकी शुरुआत की गई है? तो फोर्टी सिक्स्थ, फोर्टी सिक्स्थ एडिशन है कोलकाता बुक फेयर का जिसे हाल ही में इनॉग्रेट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who won the fifteenth hockey world cup 2023। तो पंद्रहवां जो हॉकी वर्ल्ड कप था 2023 में उसका जो वो टाइटल है वो किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर है जर्मनी ने। जर्मनी ने हॉकी वर्ल्ड कप 2023 जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was named the new chairman of the insolvency and bankruptcy board of India. Insolvency and bankruptcy board of India के नए चेयरमैन निम्नलिखित में से कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर है option A, that is Ravi Mittal. Ravi Mittal अभी हाल ही में insolvency and bankruptcy board of India के नए चेयरमैन बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country remove the British monarchy from its bank notes. निम्नलिखित में से कौन सा वो देश है जिसने जो ब्रिटिश मोनार्की था उसे अपने बैंकों के नोट से रिमूव कर दिया है? तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है ऑस्ट्रेलिया। अब सवाल ये है कि ऑस्ट्रेलिया तो एक इंडिपेंडेंट कंट्री है, तो फिर उसने ब्रिटिश मोनार्की को अपने बैंक नोट्स पे क्यों रखा था? देखिए, जिन भी देशों के ऊपर अंग्रेजों ने राज किया है उन्हें कॉमनवेल्थ बोला जाता है। अब इन कॉमनवेल्थ कंट्रीज में कुछ आते हैं कॉमनवेल्थ रियल्म्स, यानी कि वो आज़ाद तो हो गए हैं लेकिन वो अभी भी जो ब्रिटिश मोनार्की है, जो किंग और क्वीन है, उसको वो अपने देश का किंग और क्वीन भी मानते हैं। अब इसके पीछे भी चली रहती है डिबेट कि भाई अब ज़्यादा मानने कि नहीं मानने, है ना। अभी हाल ही में ब्रिटेन की जो क्वीन है उसकी डेथ भी हुई। ब्रिटेन की क्वीन से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट gk फैक्ट्स को हमने कवर किया है जो आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, उसे भी जरूर देखिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब ये जो कॉमनवेल्थ रियल्म देश हैं ये भी, ये जो ब्रिटिश मोनार्की है इसको अपनी मोनार्की मानते हैं। अब धीरे धीरे जो है ये कुछ कंट्रीज बंद भी कर रहे हैं मानना, तो उसी में अब ऑस्ट्रेलिया की एक पहल है कि जब उन्होंने ब्रिटिश मोनार्की को अपने बैंक नोट से रिमूव कर दिया। तो ये आपने ध्यान रखना है कि कई ऐसे अभी भी देश हैं जो हैं तो आज़ाद, लेकिन अभी वो ब्रिटिश मोनार्की को अपनी मोनार्की मानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state cabinet approve a floriculture mission with an initial investment of rupees 150 crore covering 20,000 farmers. निम्नलिखित में से वो कौन सा ऐसा स्टेट है जिसने 150 करोड़ की इन्वेस्टमेंट के साथ एक फ्लोरिकल्चर मिशन को अप्रूव किया है जो कि 20,000 किसानों को कवर करेगा, यानी उससे 20,000 किसानों को, फार्मर्स को फायदा होगा। तो इसका राइट आंसर है असम। असम ने अभी हाल ही में फ्लोरिकल्चर मिशन को अप्रूव किया है with an initial investment of 150 crore rupees, जो कि 20,000 से ज़्यादा किसानों को कवर करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country will be the theme country at the 2025 Madrid International Book Fair? जो 2025 का मैड्रिड इंटरनेशनल बुक फेयर होगा उस फेयर में निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा देश है जो वहाँ का उस फेयर की थीम कंट्री होगा? तो इसका राइट आंसर है इंडिया, ये आपने ध्यान में रखना है। इंडिया 2025 के मैड्रिड इंटरनेशनल बुक फेयर का क्या होगा? थीम कंट्री होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which date is World Cancer Day observed globally? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन 4 है, यानी कि February 4। तो 4 February को ग्लोबली पूरी दुनिया में वर्ल्ड कैंसर डे मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which city was the Aravalli biodiversity park designated by IUCN? IUCN के द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी सिटी में अरावली बायोडाइवर्सिटी पार्क को डेजिग्नेट किया गया है? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है गुरुग्राम। गुरुग्राम में अरावली बायोडाइवर्सिटी पार्क को डेजिग्नेट किया गया है बाय IUCN। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who inaugurated the Ekushey Boi Mela? Ekushey Boi Mela इसको किसने इनॉग्रेट किया है? नाम से पता चल रहा है, थोड़ा बंगाली सा नाम है, तो इसका राइट आंसर बांग्लादेश है। तो बांग्लादेश ने इनॉग्रेट किया है इकुशे बोई मेला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which date is the International Day of Human Fraternity observed? निम्नलिखित में से कौन सा वो दिन है जिस दिन International Day of Human Fraternity मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर भी क्या है? Option A, that is February 4। तो 4 February को ही वर्ल्ड कैंसर डे मनाया जाता है, 4 February को ही International Day of Human Fraternity observe किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which state has action been taken on child marriage with police having arrested over 1800 people so far? निम्नलिखित में से कौन सी वो स्टेट है जहां पे चाइल्ड मैरिज के ऊपर काफ़ी कड़े एक्शन लिए जा रहे हैं और पुलिस ने 1800 से ज़्यादा लोगों को अरेस्ट किया है जो कि चाइल्ड मैरिजेस में लिप्त थे, यानी कि चाइल्ड मैरिजेस करवाने जा रहे थे या करवा रहे थे? तो इसका राइट आंसर है असम। ये बहुत ही अच्छी पहल है असम गवर्नमेंट के द्वारा। असम गवर्नमेंट जो है उसने काफ़ी स्ट्रिक्ट एक्शन लिए हैं चाइल्ड मैरिज को रोकने के लिए। 1800 से ज़्यादा लोगों को अभी तक अरेस्ट किया जा चुका है। ये बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, चाइल्ड मैरिज बिल्कुल बंद हो जानी चाहिए। अब हालांकि ये, अ, अनकॉन्स्टिट्यूशनल तो है, मगर दिक्कत ये कि समाज में अभी भी बहुत लोग जो हैं वो इसको प्रैक्टिस करते हैं, जो कि बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। शिक्षा अनिवार्य है, सबसे पहले एजुकेशन पूरी होनी चाहिए और उसी के बाद ये मैरिज मुरिज और इन सब चीज़ों के बारे में सोचना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which state has Deoghar Mart an online market place for local artisan been made operational? निम्नलिखित में से कौन सी वो स्टेट है जहाँ पे लोकल आर्टिसंस के लिए एक ऑनलाइन मार्केट प्लेस ऑपरेशनल हुई है जिसका नाम है देवघर मार्ट? तो इसका राइट आंसर झारखंड है। तो झारखंड के जो लोकल आर्टिसंस हैं उनके लिए एक ऑनलाइन मार्केट प्लेस, एक प्लेटफॉर्म अपना सामान बेचने के लिए ऑपरेशनल हुआ है जिसका नाम है देवघर मार्ट। तो ये झारखंड है, इसको आपने ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many years of independence is Sri Lanka celebrating under the theme Namo Namo Matha a step towards the century? तो Namo Namo Matha a step towards the century एक थीम के माध्यम से श्रीलंका अपने देश के कितने सालों की जो इंडिपेंडेंस है, जो आज़ादी है, उसे सेलिब्रेट कर रहा है? तो इसका राइट आंसर 75 है। तो अपनी सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस को श्रीलंका सेलिब्रेट कर रहा है under the theme Namo Namo Matha a step towards the century. Next question है, in which city was the thirty six Surajkund international craft Mela inaugurated by vice president Jagdeep Dhankhar ji? हमारे वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ जी के द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी वो सिटी है जहां पे thirty six Surajkund international craft Mela जो है उसे इनॉग्रेट किया गया है? तो इसका राइट आंसर है option D, that is Faridabad. तो फरीदाबाद में thirty six Surajkund international craft Mela inaugurate किया है हमारे वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ जी ने। अब देखो, vice president, president, prime minister, council of ministry, cabinet, इस प्रकार के तमाम टॉपिक्स को हमने अपने Indian Polity सीरीज में कवर किया है। वाइस प्रेसिडेंट से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको वहां मिल जाएंगे। अब जाइए हमारी Indian Polity की प्लेलिस्ट में, वहां पर आपको सारे Indian Polity की जितनी इंपॉर्टेंट वीडियोज अभी तक हमने बनाई हैं वो मिल जाएंगी। बाकी जो नहीं बनाई हैं वो भी धीरे धीरे हम बना रहे हैं। हम पूरी की पूरी Indian Polity को कवर करेंगे। हमें आपके साथ और समर्थन की ज़रूरत है, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य कर लीजिएगा। और वाइस प्रेसिडेंट को हमने ऑलरेडी कवर किया है, तो अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और आप जाइए हमारी प्लेलिस्ट में, वहाँ पर आपको Indian Polity में सारी Indian Polity की वीडियो जो अभी तक हमने बनाई है वो भी मिल जाएगी, तो उसको एक बार जरूर चेक करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as the twenty six controller general of accounts? Controller general of account, twenty six controller general of accounts हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन है सोनाली सिंह। सोनाली सिंह जी को अभी हाल ही में twenty six controller general of accounts appoint किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which north eastern state recently inaugurated a technology park for the IT sector? निम्नलिखित में से कौन सी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है जो हमारी सेवन सिस्टर स्टेट्स में से कौन सी एक स्टेट है जिसने अभी हाल ही में technology park for the IT sector, IT sector के लिए एक टेक्नोलॉजी पार्क को इनॉग्रेट किया है? तो इसका राइट आंसर है मेघालय। तो मेघालय में अभी हाल ही में इनॉग्रेट हुआ है technology park for the IT sector. Next question है, in which country is the super hornet fighter aircraft manufacture? निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा देश है जहां पे super hornet fighter aircraft manufacture किया जाता है? इसका राइट आंसर है United States of America. Next question है, in which state UT is the Khijadiya wildlife sanctuary located which is a new Ramsar site? निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी स्टेट या यूनियन टेरिटरी है जहां पे खिजाडिया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी लोकेटेड है जो अभी हाल ही में नई रामसार साइट बनी है? तो इसका राइट आंसर गुजरात है। गुजरात में खिजाडिया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो कि नई रामसार साइट बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country shot down a suspected spy balloon flying across the border last week? अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका राइट आंसर है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। यानी एक ऐसा बैलून जिसके ऊपर सस्पिशन था, शक था कि ये स्पाई कर रहा है। ये क्या कर रहा है? स्पाई कर रहा है। स्पाई करने का मतलब होता है जासूसी करना। तो एक बैलून जिसके ऊपर सस्पिशन था, शक था कि ये जासूसी कर रहा है, उसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने अभी हाल ही में क्या किया है? शॉट डाउन कर दिया। अब ये था किसका? तो ये था चाइना का। तो ऐसा सस्पिशन था कि चाइना जो है वो बैलून के माध्यम से जासूसी कराना चाह रहा है, तो इसलिए उसने अमेरिका में ये बैलून को भेजा जिसे शॉट डाउन कर दिया गया अमेरिका के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, with which company did the Nagaland government sign an MOU, memorandum of understanding, for palm oil cultivation? निम्नलिखित में से कौन सी वो स्टेट है जिसके साथ नागालैंड की सरकार ने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है पाम ऑयल की कल्टीवेशन करने के लिए? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, पतंजलि। तो पतंजलि वो कंपनी है जिसने नागालैंड गवर्नमेंट के साथ एमओयू साइन किया है पाम ऑयल कल्टीवेशन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which states health minister was recently killed by a gun shot? निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी स्टेट है जिसके हेल्थ मिनिस्टर, अब ये बहुत बड़ी बात है कि हेल्थ मिनिस्टर को ही गोली मार दी गई, तो इसका राइट आंसर ओडिशा है। ओडिशा के हेल्थ मिनिस्टर को अभी हाल ही में गोली मार दी गई जिसकी वजह से उनकी मृत्यु हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country will host the 2027 Asian cup for football? जो 2027 का एशियन कप होगा फुटबॉल का, वो निम्नलिखित में से कौन सी कंट्री होस्ट करेगी? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी है, सऊदी अरेबिया जो 2027 का एशियन कप है फॉर फुटबॉल उसे होस्ट करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where will the next edition of the Asian football cup be hosted in 2023? अब एशियन फुटबॉल कप का जो अगला एडिशन है 2023 में उसे कहाँ होस्ट किया जाएगा? तो उसको कतर में होस्ट किया जाएगा। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the chief justice of dash is the chief guest at the seventy third foundation day of Supreme Court of India. Supreme Court of India के सेवेंटी थर्ड फाउंडेशन डे के दिन निम्नलिखित में से कौन से देश का चीफ जस्टिस हमारे यहाँ पे चीफ गेस्ट बनकर आए थे? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन है सिंगापुर। तो सिंगापुर के जो चीफ जस्टिस हैं वो चीफ गेस्ट आए थे सेवेंटी थर्ड फाउंडेशन डे जो हमारे सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country is promoting tourism targeting India by identifying sites linked to Ramayana? निम्नलिखित में से कौन सा वो देश है जो इंडिया के जो टूरिस्ट है उसे टारगेट करने के लिए अपने टूरिज्म को प्रमोट कर रहा है, यानी उन साइट्स को प्रमोट कर रहा है जो रामायण के साथ जुड़ी हैं। तो अब इन सारे देशों को देखो, ग्रीस, नॉर्वे, क्यूबा तो क्यों ही होंगे। रामायण के साथ क्या जुड़ा है? रावण, जो कि लंका का था, जिसकी लंका को हनुमान भगवान ने जलाया था। तो इसलिए राइट आंसर क्या है? श्रीलंका। श्रीलंका वो देश है जो इंडिया को टारगेट करते हुए अपने टूरिज्म को प्रमोट कर रहा है उन सारी की सारी साइट्स को आइडेंटिफाई करके जो रामायण के साथ जुड़ी हैं, ताकि भारत के जो लोग हैं, खासकर जो हिंदू हैं, वो वहाँ पर आएँ, वहाँ पे उन सारी साइट्स में आएँ, घूमें फिरें, तो उससे वो घूम फिर भी लेंगे, लेकिन जो श्रीलंका है उसे पैसा भी मिलेगा, टूरिज़्म से पैसा मिलेगा। और वैसे भी आप जानते हैं कि श्रीलंका की जो इकोनॉमी की हालत है वो काफ़ी खस्ता हो चुकी है इस समय, तो इसलिए टूरिज़्म बढ़ाकर भी उनको थोड़ा फ़ायदा हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state won the first edition of national beach soccer championship 2023? तो नेशनल बीच सॉकर चैंपियनशिप 2023 सबसे पहले तो 2023 में ही हुई। अब सवाल है कि इसका जो पहला संस्करण था, जो फर्स्ट एडिशन था, उसे निम्नलिखित में से कौन सी स्टेट ने जीता है? तो इसका राइट आंसर है केरल। केरल ने नेशनल बीच सॉकर चैंपियनशिप 2023 का फर्स्ट एडिशन जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन विच स्टेट और union territory was operation Sadbhavana launched by the Indian army? निम्नलिखित में से कौन सी वो स्टेट है जहां पे इंडियन आर्मी के द्वारा ऑपरेशन सद्भावना लॉन्च किया गया? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी लद्दाख। लद्दाख में हमारी इंडियन आर्मी ने ऑपरेशन सद्भावना को लॉन्च किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when will India's first hydrogen train Vande Metro operate on heritage routes? Heritage routes में हमारे भारत की पहली हाइड्रोजन ट्रेन जिसका नाम है वंदे मेट्रो, वो कब से चलेगी, ऑपरेट होगी? तो इसका राइट आंसर सितंबर है। सितंबर महीने से भारत की पहली hydrogen train Vande metro operate होना शुरू हो जाएगी हेरिटेज रूट्स के लिए। Next question, which country along with France and India has agreed to establish a formal trilateral cooperation initiative by its foreign ministers? तो निम्नलिखित में से वो कौन सा देश है जिसने फ्रांस और इंडिया के साथ एग्री किया कि हमें एक ट्राइलेटरल कोऑपरेशन इनिशिएटिव बनाना चाहिए हमारे फॉरेन मिनिस्टर्स के साथ? तो एक तो हो गया इंडिया, एक हो गया फ्रांस, और तीसरा कौन सा है? यूएई यानी यूनाइटेड अरब अमीरात। तो ये तीनों ने डिसाइड किया, एग्री किया कि हम एक ट्राइलेटरल कोऑपरेशन इनिशिएटिव बनाएंगे जो फॉरेन मिनिस्टर्स के साथ बनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state launch the मेरो रुख मेरो संतति न्यू ग्रीन इनिशिएटिव? निम्नलिखित में से कौन सी वो स्टेट है जिसने मेरो रुख मेरो संतति नाम का जो एक नया ग्रीन इनिशिएटिव है इसकी शुरुआत करी है? तो इसका राइट आंसर है सिक्किम। सिक्किम ने अभी हाल ही में मेरो रुख मेरो संतति नाम के ग्रीन इनिशिएटिव की शुरुआत करी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which country was a state of emergency declared after forest fires killed 23 people? निम्नलिखित में से कौन सा वो देश है जहां पे इमरजेंसी डिक्लेयर करनी पड़ी जब फॉरेस्ट फायर्स की वजह से 23 लोगों की मृत्यु हो गई? तो इसका राइट आंसर है चिले। अब देखिए फॉरेस्ट फायर्स क्यों होते हैं, इसका कारण क्या है, इसके पीछे Science क्या है, इन सबको हमने अलग वीडियो में कवर किया है जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। और आप हमारी प्लेलिस्ट में जाइए Geography, वहाँ पर भी आपको फॉरेस्ट फायर्स और इसके कॉजेज़, इफ़ेक्ट्स सब मिल जाएंगे। और उसमें हमने एनिमेशन के माध्यम से विस्तार से आपको उस फॉरेस्ट फायर से रिलेटेड जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको जानने चाहिए वो हमने कवर किए हैं। तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, एक बार उसे ज़रूर देखिएगा। हाल ही में चिले वो देश है जिसने इमरजेंसी डिक्लेयर करी जब फॉरेस्ट फायर्स वहाँ पे हुई, जिसकी वजह से 23 पीपल्स की मौत हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which company has initiated project Ellora To promote local language in India's digital world. Bharat का ये जो डिजिटल वर्ल्ड है इसमें लोकल लैंग्वेजेस को प्रमोट करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी वो कंपनी है जिसने प्रोजेक्ट इलोरा को इनिशिएट किया है? तो इसका राइट आंसर है माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट वो कंपनी है जिसने अब हाल ही में इनिशिएट किया project Elora to promote local languages in India digital world. Next question है, which three countries establish trilateral cooperation initiatives in fields including energy, defence and economy? तो इसका राइट आंसर क्या है? इंडिया, फ्रांस एंड यूएई। अब इसी सेम चीज़ को हमने पहले भी कवर किया, लेकिन मैंने दोबारा क्यों लिखा, क्योंकि कई बार क्या होता है व्यक्ति देख रहा होता है और देखते देखते कुछ और ख्वाब लेने लग पड़ता है, या फिर देखते देखते क्या वो सो ही जाता है। तो इस प्रकार से जो क्वेश्चंस को रिपीट किया जाता है तो इससे फिर उसको लगता है कि अरे मेरे को इसका आंसर अभी हमने कवर किया लेकिन मेरे को इसका आंसर आया नहीं, तो फिर थोड़ा वो अलर्ट हो जाता है। तो अगर इस समय तक आपको नींद आ रही है या फिर आप बोर होने लग पड़े हो तो कृपया जाग जाओ, उठो, पानी पुनी पियो और फिर दोबारा वीडियो को देखने के लिए बैठ जाओ, क्योंकि आपको अंत तक देखनी है, क्वेश्चंस इसी जाने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country was hit by a 7.8 magnitude earthquake on February 5 2023? निम्नलिखित में से कौन सा वो देश है जो हिट हुआ 7.8 मैग्नीट्यूड के अर्थक्वेक के, इतना भारी भरकम जो भूकंप है वो उस देश में आया? तो इसका राइट आंसर टर्की है। ये काफ़ी खबरों में था, आपको पता ही होगा। टर्की वो देश है जहाँ पे 7.8 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक आया 5 फरवरी 2023 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which city did Prime Minister Shri Narendra Modi recently lay the foundation stone of South India's first industrial corridor project? निम्नलिखित में से कौन सी वो सिटी है जहाँ पे हमारे प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी ने अभी फाउंडेशन स्टोन रखा साउथ इंडिया का, इंडिया के बात नहीं, साउथ इंडिया का पहला इंडस्ट्रियल कॉरिडोर प्रोजेक्ट? तो इसका राइट आंसर है option B, that is Tumakuru. Tumakuru वो सिटी है जहां पे फाउंडेशन स्टोन रखा गया है साउथ इंडिया के पहले इंडस्ट्रियल कॉरिडोर प्रोजेक्ट का हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country has recently been named as the pioneer investor in blue economy by International Seabed Authority? International Seabed Authority के द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा वो देश है जिसे पायनियर इन्वेस्टर कहा गया है, माना गया है ब्लू इकोनॉमी में? किसके द्वारा माना गया है? इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी के द्वारा। तो इसका राइट आंसर भी हमारा प्यारा भारत है। भारत को पायनियर इन्वेस्टर माना गया है ब्लू इकोनॉमी में by International Seabed Authority. Next question, which city became the second municipal body to issue green bond? निम्नलिखित में से कौन सी सिटी दूसरी ऐसी म्युनिसिपल बॉडी बनी है जिसने ग्रीन बॉन्ड को इशू किया है? इसका राइट आंसर इंदौर है। इंदौर दूसरी ऐसी म्युनिसिपल बॉडी बनी है जिसने ग्रीन बॉन्ड्स को इशू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which city did the union minister inaugurated the second SCO young scientist conclave? निम्नलिखित में से हमारे कौन सी ऐसी सिटी है जहां पे यूनियन मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया है दूसरी एससीओ young scientist conclave. आपसे सीधा ये सवाल पूछा जा सकता है कि second SCO young scientist conclave निम्नलिखित में से किस सिटी में हुई है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी बेंगलुरु। आसान है याद रखना, एससीओ यंग साइंटिस्ट कंक्लेव। अब यहाँ साइंटिस्ट आ गया तो साइंटिस्ट जो है वो कहाँ पे कंक्लेव कर रहे हैं? साइंस सिटी में कर रहे हैं, दैट इज़ बेंगलुरु में कर रहे हैं। तो second SCO young scientist conclave कहाँ हुई? बेंगलुरु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to a report by WHO how many million people could be affected by the Turkey Syria earthquake. अभी जो टर्की में अर्थक्वेक आया था और सीरिया में अर्थक्वेक आया था, WHO world health organisation के मुताबिक निम्नलिखित में से कितने लोग, कितने मिलियन ऐसे लोग हैं जो अफेक्ट हुए होंगे टर्की और सीरिया के भूकंप की वजह से? तो इसका राइट आंसर 23 है। 23 मिलियन पीपल अफेक्ट हो सकते हैं टर्की सीरिया के अर्थक्वेक से as per report by WHO. Next question, with which country did Myanmar sign a pact for developing nuclear power? निम्नलिखित में से कौन सा वो देश है जिसके साथ म्यांमार ने एक पैक्ट साइन किया है न्यूक्लियर पावर को डेवलप करने के लिए? म्यांमार हमारा पड़ोसी देश है। आज के समय यहाँ पे मिलिट्री जनता का रूल है। यहाँ पर जो डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट थी उसके खिलाफ वहाँ की आर्मी ने कू किया, सी ओ यू पी कू, इसको कूप नहीं पढ़ते हैं, कू पढ़ते हैं, तो कू किया। और अब यहाँ पे किसका रूल है? मिलिट्री जनता का रूल है। अब ये जो म्यांमार है इसने एक देश के साथ पैक्ट साइन किया है न्यूक्लियर पावर को डेवलप करने के लिए, तो वो देश है रशिया। तो रशिया के साथ म्यांमार ने क्या किया है? पैक्ट साइन किया है न्यूक्लियर पावर को डेवलप करने के लिए। रशिया का पुराना नाम यूएसएसआर था, सोवियत यूनियन। यूएसएसआर के ऊपर हमने सारे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को कवर किया है, जहां पे हमने सारी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को कवर किया है। अगर आपने एक बार यूएसएसआर की वीडियो देख ली तो आपको समझ में आ जाएगा कि रशिया और अमेरिका की क्यों नहीं बनती और रशिया और यूक्रेन के बीच में जो अभी तक युद्ध चला है, जो इतने समय के बाद भी चल रहा है, उसके पीछे भी क्या मुख्य कारण है। यूएसएसआर रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हमने वहाँ कवर किया है, जिसमें आपको पता चलेगा यूएसएसआर कैसे बना, कैसे वहाँ पे जो जार्स थे उन्हें हराया गया, फिर वहाँ पे रशियन रिवोल्यूशन के बाद वहाँ पे कम्युनिज्म इस्टेब्लिश हुआ, फिर वो कम्युनिज्म कुछ समय तक चला, उसके बाद उसका विघटन हुआ, यूएसएसआर का विघटन हुआ और अंततः रशिया अलग हो गया और बाकी जो छोटे मोटे देश थे वो आज़ाद हो गए। उस वीडियो को एक बार जरूर देखिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which city was the Yuva Sangam registration portal launched? निम्नलिखित में से वो कौन सी सिटी है जहां पे युवा संगम रजिस्ट्रेशन पोर्टल को लॉन्च किया गया है? तो न्यू दिल्ली में किया गया है युवा संगम रजिस्ट्रेशन पोर्टल को launch. Next question, in which month will ISRO NASA launch the NISAR satellite from India? Bharat से इसरो और नासा दोनों मिलके कौन से महीने में निसार सैटेलाइट को लॉन्च करेंगे? तो ये भी सितंबर में करेंगे। तो इसरो और नासा सितंबर महीने में निसार सैटेलाइट को लॉन्च करने वाले हैं। Next question, in which state has the Mukhyamantri Teerth Darshan Yojana been started? निम्नलिखित में से वो कौन सी ऐसी स्टेट है जहां पे मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना को स्टार्ट किया गया है? तो इसका राइट आंसर मध्य प्रदेश है। मध्य प्रदेश में जो मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान हैं और मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं वहाँ पे जनता में कुछ लोग इनको प्यार से मामा बोलते हैं। तो मामे ने मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना जो है वो शुरुआत कराई है, यानी मध्य प्रदेश में अब तीर्थों के दर्शन कौन कराएगा? मामा करवाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where was India first glass igloo restaurant open? निम्नलिखित में से वो कौन सी ऐसी जगह है जहाँ पे भारत का पहला ग्लास इग्लू, आप पता है ना इग्लू वो बर्फ से जो बनाए जाते हैं उसको इग्लू बोलते हैं, तो पहला ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट जो है वो बना है, ओपन हुआ है। तो इसका राइट आंसर है गुलमार्ग। गुलमार्ग वो जगह है जहाँ पे भारत का पहला ग्लास इग्लू जो रेस्टोरेंट है वो ओपन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country launched operation Dost to extend assistance to Turkey and Syria after devastating earthquake? निम्नलिखित में से वो कौन सी स्टेट है जिसने अर्थक्वेक की वजह से जो भी दिक्कतें हुई, जो डिवेस्टेशन हुई टर्की और सीरिया में, तो वहाँ पर उन्हें मदद, उन्हें असिस्टेंस एक्सटेंड करने के लिए, पहुँचाने के लिए ऑपरेशन दोस्त की शुरुआत करी। अब दोस्ती तो शब्द जो है ये हमारे भारत में हम ही यूज़ करते हैं ना आम भाषा में, ये मेरा दोस्त है, ये मेरा दोस्त नहीं है। तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन है इंडिया। ऑपरेशन दोस्त को लॉन्च किया गया है भारत के द्वारा टर्की और सीरिया में जो डिवेस्टेटिंग अर्थक्वेक हुए उसके बाद वहाँ पे असिस्टेंस प्रोवाइड करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which country did nearly 600 sea lions die due to a bird flu outbreak? निम्नलिखित में से वो कौन सा देश है जहां पे बर्ड फ्लू की आउटब्रेक की वजह से 600 से ज़्यादा, लगभग लगभग 600 सी लायंस जो होते हैं वो मर गए? तो इसका राइट आंसर क्या है? पेरू है। पेरू में 600 से ज़्यादा सी लायंस की मृत्यु होगी बर्ड फ्लू आउटब्रेक की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, at which state will India's first biomass based hydrogen plant be established? निम्नलिखित में से वो कौन सी स्टेट है जहां पे भारत का पहला biomass based hydrogen plant establish किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर मध्य प्रदेश है। तो मध्य प्रदेश में भारत का पहला biomass based hydrogen plant establish किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which city was the Yuva Sangam registration portal for the youth of north east region launched? तो पहले भी हमने इसको डिस्कस किया, लेकिन अगर कोई सो गया तो जाग जाओ। राइट आंसर है न्यू दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, during which month does India mark its annual energy week? निम्नलिखित में से वो कौन सा महीना है जिसमें इंडिया अपना साल का एनुअल एनर्जी वीक मार्क करता है? तो ये February वो मार्क करता है, तो February is the right answer. Next question है, on which date is world pulses day observed? निम्नलिखित में से वो कौन सी तारीख है जब वर्ल्ड पल्सेस डे मनाया जाता है? तो 10 February को वर्ल्ड पल्सेस डे मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, with which country space agency did ISRO collaborate to construct NISAR an earth monitoring satellite? निम्नलिखित में से वो कौन सा देश है जिसके साथ इसरो ने कोलैबोरेशन करी है निसार को कंस्ट्रक्ट करने की, जो कि एक अर्थ मॉनिटरिंग सैटेलाइट है? तो इसरो ने ये कोलैबोरेशन किसके साथ करी है? नासा के साथ करी है। तो ये किसकी स्पेस एजेंसी है? ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की स्पेस एजेंसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country is removing Chinese made cameras from its offices over spying concern? इसको हमने एक अलग वीडियो में भी कवर किया है विस्तार से, जो वीडियो मैंने आपको बताया था जहां पे चाइना और जापान का सिक्योरिटी डायलॉग हुआ, उसमें मैंने आपको इस सिक्योरिटी डायलॉग के बारे में बताया था और उसमें मैंने यह भी बताया था कि अभी कुछ समय से चाइना और ऑस्ट्रेलिया के बीच में भी जो रिश्ते हैं वो काफ़ी ख़राब चल रहे हैं। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया वो देश है जिसने चाइना के द्वारा जो मेड इन चाइना कैमराज हैं अपने ऑफिस से उन कैमरास को निकाल दिया है स्पाइंग कंसर्न के लिए, यानी उन्हें डर है कि इस कैमरे के माध्यम से चाइनीज़ अथॉरिटीज़ जो हैं वो हमारे ऊपर स्पाई ना करें, जासूसी ना करें। तो इसका राइट आंसर ऑस्ट्रेलिया है। चाइना और जापान के बीच में जो सिक्योरिटी डायलॉग की मैंने वीडियो बनाई है उसमें भी मैंने इसे कवर किया है और इसके साथ साथ वहाँ मैंने आपको ये भी बताया है कि सेनकाकू आइलैंड्स के ऊपर कैसे चाइना और जापान के बीच में कंट्रोवर्सी चल रही है और उसके बावजूद भी क्यों चाइना जो है वो जापान, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों के लिए अभी नरम पड़ रहा है, क्योंकि इसकी जो जीडीपी है वो धीरे-धीरे काफ़ी डिक्रीज़ होती जा रही है। तो उसमें मैंने इसको विस्तार से कवर किया था, आप उसे जरूर देखिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which city did Prime Minister Modi inaugurate the Arabic Academy? निम्नलिखित में से वो कौन सी सिटी है जहाँ पे हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने एक अरबिक एकेडमी को इनॉग्रेट किया है? तो इसका राइट आंसर मुंबई है। मुंबई में मोदी जी ने एक अरबिक एकेडमी को क्या किया है, इनॉग्रेट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country is associated with the state of the union SOTU address? निम्नलिखित में से कौन सा वो देश है जो SOTU address, state of the union address के साथ एसोसिएटेड है, जुड़ा हुआ है, यानी कि उस स्टेट में state of the union SOTU address जो है वो होता है। तो इसका राइट आंसर यूएसए है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में सोटू एड्रेस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the country of origin for Eagle 44, Oghab 44, the first underground air force base? दुनिया का पहला अंडरग्राउंड एयरफोर्स बेस है जिसका नाम है ईगल 44। आपने बताना है कि निम्नलिखित में से कौन से देश में है, तो इसका राइट आंसर ईरान है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which city did SBI open its third specialised startup branch? निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी सिटी है जहां पे एसबीआई ने, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी तीसरी स्पेशलाइज्ड स्टार्टअप ब्रांच को ओपन किया है? तो इसका राइट आंसर गुरुग्राम है। गुरुग्राम में एसबीआई ने तीसरी स्पेशलाइज्ड स्टार्टअप ब्रांच को लॉन्च किया है। Next question, in which city was the national philatelic exhibition Amrit Pex inaugurated by union minister Ashwini Vaishnaw? Ashwini Vaishnaw ji जो हमारे यूनियन मिनिस्टर हैं उनके द्वारा कौन सी सिटी में national philatelic exhibition Amrit Pex की इनॉग्रेशन हुई है? तो इसका राइट आंसर दिल्ली है। दिल्ली में हमारे यूनियन मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव जी ने national philatelic exhibition Amrit Pex को इनॉग्रेट किया। Next question, in which state UT were lithium reserve discovered for the first time? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी खबरों में भी था। निम्नलिखित में से कौन सी वो स्टेट या यूनियन टेरिटरी है जहां पर पहली बार लिथियम रिजर्व डिस्कवर हुए हैं? तो इसका राइट आंसर जम्मू कश्मीर है। यह काफ़ी खबरों में था, आपको पता ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government launch the family ID one family one identity portal? निम्नलिखित में से कौन सी वो स्टेट गवर्नमेंट है जिसने family ID one family one identity portal को लॉन्च किया है? तो ये उत्तर प्रदेश ने किया है। राइट आंसर है ऑप्शन ए। उत्तर प्रदेश की सरकार ने अभी हाल ही में एक फैमिली आईडी को लॉन्च किया, one family one identity portal. Next question, on which date is the international day of women and girls in science 2023 observed?
निम्नलिखित में से वो कौन सी तारीख है जब International Day of Women and Girls in Science को ऑब्जर्व किया गया है? तो इसका राइट आंसर 11 February है। 11 February वो दिन है जब International Day of Women and Girls in Science 2023 observe किया गया। Next question, where did the year long celebration commemorating the 200th birth anniversary of Maharishi Dayanand Saraswati commence? निम्नलिखित में से वो कौन सी ऐसी जगह है जहाँ पे 200th जो बर्थ एनिवर्सरी थी महर्षि दयानंद सरस्वती जी की, उसकी कमेमोरेशन में यानी याद में जो पूरी की पूरी एक साल की जो पूरी ये सेलिब्रेशन चली वो कहाँ कमेंस हुई यानी कहाँ ख़त्म हुई? तो इसका राइट आंसर दिल्ली में है। तो दिल्ली में वो जो ईयर लॉन्ग सेलिब्रेशन, एक साल की पूरी सेलिब्रेशन जो थी वो ख़त्म हुई। तो right answer is New Delhi. Next question है, in which country did India's High Commission unveil the Subarno Jayanti ICCR scholarship programme? निम्नलिखित में से कौन सा वो ऐसा देश है जहाँ पे हमारे भारत के हाई कमीशन ने सुबर्णो जयंती आईसीसीआर स्कॉलरशिप प्रोग्राम को अनवील किया है, लॉन्च किया है? तो कहाँ किया है? बांग्लादेश में किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country declared a state of emergency due to a severe power shortage? निम्नलिखित में से वो कौन सा ऐसा देश है जिसने काफ़ी सीवर पावर शॉर्टेज की वजह से इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी है, साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका में पावर शॉर्टेज हुई, बहुत ज़्यादा पावर शॉर्टेज हुई, जिसकी वजह से स्टेट ऑफ इमरजेंसी जो है वो डिक्लेयर कर दी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Skye Air launch the country's first traffic management system for drones. तो ड्रोन्स के लिए वो जो पूरा सिस्टम है ट्रैफिक मैनेजमेंट का, वो पहली बार स्काई एयर ने लॉन्च किया। सवाल है किस देश के लिए? तो इसका राइट आंसर इंडिया है। तो इंडिया के लिए स्काई एयर ने लॉन्च किया है पहला traffic management system for drones. Next question है, All India Radio announced it would start broadcasting news in the local dialect in the tribal Bastar region of which state? तो अभी ऑल इंडिया रेडियो ने यह अनाउंस किया है कि वो लोकल लैंग्वेज में खबरों को ब्रॉडकास्ट करना शुरू कर देगा ट्राइबल बस्तर रीजन के लिए। सवाल है कि ये रीजन जो है ये किस स्टेट में है? तो काफ़ी इजी है, Chhattisgarh is the right answer. तो छत्तीसगढ़ में जो ट्राइबल बस्तर रीजन है वहाँ के लिए उनके लोगों का जो लोकल डायलेक्ट है उसमें ब्रॉडकास्ट करना खबरों को शुरू करेगा All India Radio. Next question है, who is the first Indian captain to score a century across all formats? जितने भी क्रिकेट के फॉर्मेट्स हैं उन सारों में एक सेंचुरी शतक स्कोर करने वाला पहला भारतीय जो कप्तान है वो कौन बना है? तो इसका राइट आंसर है रोहित शर्मा। रोहित शर्मा पहले भारतीय कप्तान बने हैं जिन्होंने हर फॉर्मेट में सेंचुरी ठोकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as the new governor of Maharashtra by the President of India after accepting the resignation of Bhagat Singh Koshyari? Bhagat Singh Koshyari साहब का रेजिग्नेशन एक्सेप्ट करने के बाद कौन व्यक्ति है निम्नलिखित में से जिसे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने नया गवर्नर नियुक्त किया है महाराष्ट्र का? तो इसका राइट आंसर रामेश बायस है। तो रामेश बैस अभी हाल ही में नए गवर्नर बने हैं महाराष्ट्र के। अब आता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की। हमने प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को अच्छे से कवर किया है। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के इलेक्शंस, उसमें वोट वैल्यू क्या होती है, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट क्या होता है, इसके साथ साथ प्रेसिडेंट की क्या क्या क्वालिफिकेशंस होती हैं, सैलरी, टेन्योर, उन सारी चीज़ों को हमने अच्छे से विस्तार से कवर किया है। हमारी प्लेलिस्ट में जाइए Indian Polity में, वहाँ पे आपको सारी Videos मिल जाएंगी। आज के समय हमारे भारत के राष्ट्रपति कौन हैं? श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी। द्रौपदी मुर्मू जी से रिलेटेड सारे के सारे इंपॉर्टेंट GK Questions को मैंने एक अलग वीडियो में कवर किया है, तो उसे भी अगर आप चाहें तो देख सकते हैं। इन सारी Videos के लिंक्स आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जरूर चेक कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently in which state did the anti copying law came into force? निम्नलिखित में से कौन सी वो स्टेट है जहां पे एंटी कॉपिंग लॉ को लाया गया है? तो उत्तराखंड में लाया गया है, ध्यान रखिएगा। उत्तराखंड वो स्टेट है जहां पे एंटी कॉपिंग लॉ को हाल ही में लाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ADB has approved a 130 million dollar loan to promote horticulture in which state? निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी स्टेट है जहां पे हॉर्टिकल्चर को प्रमोट करने के लिए एडीबी ने 130 मिलियन डॉलर का लोन अप्रूव किया है? तो इसका राइट आंसर हिमाचल प्रदेश है। तो हिमाचल प्रदेश में जो हॉर्टिकल्चर है उसे प्रमोट करने के लिए एडीबी ने 130 मिलियन डॉलर का जो लोन है उसे अप्रूव कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which countries lead the International Biofuels Alliance? International Biofuels Alliance को कौन से देश लीड करते हैं? तो इसका राइट आंसर इंडिया, ब्राजील और यूनाइटेड स्टेट्स है। तो इंडिया, ब्राजील और यूनाइटेड स्टेट्स ये तीन ऐसे देश हैं, ऐसे कंट्रीज हैं जो इंटरनेशनल बायोफ्यूल्स अलायंस को लीड करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where will the twelfth World Hindi Conference be held in 2023? 2023 में 12वीं वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस निम्नलिखित में से कहाँ पे होगी? तो इसका राइट आंसर है फिजी। फिजी में ट्वेल्थ वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस 2023 में होगी और ये जो कॉन्फ्रेंस है ये 15 फरवरी से 17 फरवरी तक होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently a new species of voiceless frog named the Ukaguru spiny throated reed frog was discovered in which country? निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा देश है जहां पे अभी नई स्पीसीज जो वॉइसलेस फ्रॉग की है वो डिस्कवर हुई, जिसका नाम रखा गया है Ukaguru spiny throated reed frog? तो ये किस देश में डिस्कवर हुई? ये डिस्कवर हुई है तंजानिया में। तो तंजानिया में अभी हाल ही में वॉइसलेस फ्रॉग की एक नई स्पीसीज डिस्कवर हुई है जिसका नाम Ukaguru spiny throated reed frog रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is World Unani Day observed every year? निम्नलिखित में से वो कौन सी तारीख है जब हर साल जिस तारीख को वर्ल्ड यूनानी डे ऑब्जर्व किया जाता है? तो इसका राइट आंसर 11 फरवरी है। तो 11 फरवरी वो दिन है जब वर्ल्ड यूनानी डे ऑब्जर्व किया जाता है हर साल। Next question, approximately what percentage of world's natural wetlands were lost between 1700 to 2020? सन 1700 से लेके 2020 तक पूरी दुनिया के अप्रॉक्सीमेटली कितनी परसेंटेज है नेचुरल वेटलैंड्स की जो लॉस्ट हुई है, ख़त्म हुई है? तो इसका राइट आंसर है 20%। तो 1700 से लेकर 2020 तक दुनिया के 20% नेचुरल जो वेटलैंड्स हैं वो लॉस्ट हो चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in 89 test how many wickets did R Ashwin, Ravichandran Ashwin take to become the second fastest cricketer in the world to achieve this feat? अपने 89 टेस्ट मैचेस में निम्नलिखित में से कितने नंबर है उन विकेट्स का जो आर अश्विन ने लिए हैं दुनिया का दूसरा फास्टेस्ट क्रिकेटर बनने के लिए, यानी दूसरा ऐसा फास्टेस्ट क्रिकेटर जिसने ये जो फीट है इसे अचीव किया हो? तो इसका राइट आंसर है 450 विकेट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which city did the Rashtriya Sanskriti Mahotsav 2023 begin? निम्नलिखित में से कौन सी वो सिटी है जहां पे राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव 2023 की शुरुआत हुई? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी है, that is Mumbai. Next question है, in which city for the first time India and the United States organised exercise Tarkash in response to nuclear, chemical and biological terrorist attacks? Nuclear, chemical और बायोलॉजिकल टेररिस्ट अटैक जो होते हैं उनके रिस्पॉन्स में हमारे इंडिया, हमारे प्यारे भारत ने और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने एक एक्सरसाइज करी। उस एक्सरसाइज का नाम है एक्सरसाइज तर्किश और ये पहली बार हुई। आपको बताना है कि ये निम्नलिखित में से कौन सी सिटी में हुई? तो इसका राइट आंसर है चेन्नई। चेन्नई में पहली बार इंडिया और यूएसए ने ऑर्गेनाइज करी एक्सरसाइज तरकश, जो किसके रिस्पॉन्स में की गई? न्यूक्लियर, केमिकल और बायोलॉजिकल टेररिस्ट अटैक्स के रिस्पॉन्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which city is the River City Alliance Dhara hosting its annual member gathering? ये जो रिवर सिटीज अलायंस है धारा, ये निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी सिटी है जहां पे अपना एनुअल जो मेंबर्स की गैदरिंग है उसे होस्ट कर रहा है? तो इसका राइट आंसर पुणे है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which date is International Epilepsy Day celebrated? निम्नलिखित में से वो कौन सी तारीख है जब इंटरनेशनल एपिलेप्सी डे सेलिब्रेट किया जाता है? तो हर साल February 13 को इंटरनेशनल एपिलेप्सी डे सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country top the world happiness index 2023? निम्नलिखित में से वो कौन सा देश है जिसने वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स को टॉप किया है 2023 में? तो इसका राइट आंसर है फिनलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, CP Radhakrishnan has been made the governor of which state? निम्नलिखित में से कौन सी वो स्टेट है जहां के नए गवर्नर सीपी राधाकृष्णन बने हैं? तो इसका राइट आंसर झारखंड है। झारखंड के नए गवर्नर बने हैं सीपी राधाकृष्णन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently HAL gave the first advance light helicopter mark 3 to which country? निम्नलिखित में से वो कौन सा देश है जिसे एचएएल ने पहला एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर मार्क 3 जो है उसे दिया है? तो इसका राइट आंसर मॉरिशस है। Option B is the right answer. Next question, who launched the digital payments Utsav in New Delhi. निम्नलिखित में से वो कौन सा व्यक्ति है जिसने न्यू दिल्ली में अभी हाल ही में डिजिटल पेमेंट्स उत्सव को लॉन्च किया? तो इसका राइट आंसर अश्विनी वैष्णव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government has presented a plan to make all competitive examination free in its budget? तो अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी स्टेट गवर्नमेंट है जिसने ये प्लान किया है कि जितने भी competetiveexams है वो सारे सब लोगों के लिए फ्री कर दिए जाएंगे। ये उसके बजट का प्लान है। तो अब सवाल है कि ये कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है? तो ये राजस्थान की गवर्नमेंट है। और अगर ऐसा होता है तो ये काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव भी होगा, क्योंकि कई बार जो गरीब आदमी होता है वो बेचारा ये सोचकर ही बेचारा competetiveexaminations को नहीं भरता है कि पैसा बहुत ज़्यादा है। तो इसलिए कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन जब फ्री ही हो जाएंगे तो वहाँ पे फिर वो गरीब आदमी का बच्चा भी भर सकता है और टेस्ट में फ़ाइट कर सकता है और वो जीत भी सकता है, यानी वो जो भी जॉब है या सीट है वो निकाल सकता है। तो इसलिए ये काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है अगर ये ग्राउंड जीरो पे उतरता है तो। तो इसलिए राजस्थान वो स्टेट है जिसने अभी हाल ही में बजट में ये अनाउंस किया है कि वहाँ पे जितने भी competetiveexaminations होंगे वो फ्री हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state police force will be conferred the President's Colour Award for their outstanding service to the nation? Bharat के लिए जो आउटस्टैंडिंग सर्विस है उसके लिए निम्नलिखित में से कौन सी स्टेट की पुलिस फोर्स है जिसे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा कलर अवार्ड से नवाजा गया? तो इसका राइट आंसर जो है वो है हरियाणा। हरियाणा पुलिस वो पुलिस है जिसको प्रेसिडेंट्स कलर अवार्ड से कॉन्फर किया गया है उनकी जो आउटस्टैंडिंग सर्विस है नेशन के लिए, भारत के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country has been hit by the recent cyclone Gabrielle? निम्नलिखित में से वो कौन सा देश है जहाँ पे अभी हाल ही में साइक्लोन गैब्रियल जो है वो आया? तो इसका राइट आंसर है न्यूजीलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country researchers discover the invisible galaxy? निम्नलिखित में से वो कौन सा देश है जिसकी जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने हाल ही में एक इनविजिबल गैलेक्सी को डिस्कवर किया है? तो इटली के साइंटिस्ट जो हैं, रिसर्चर्स जो हैं, उन्होंने अभी हाल ही में एक इनविजिबल गैलेक्सी को डिस्कवर किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which city was India's first electric AC double decker bus inaugurated? निम्नलिखित में से वो कौन सी सिटी है जहाँ पे भारत की पहली एसी डबल डेकर जो बस है उसे इनॉग्रेट किया गया है? तो अभी हाल ही में मुंबई में किया गया है। तो ध्यान रखिएगा, मुंबई वो सिटी है जहाँ पे भारत की पहली इलेक्ट्रिक एसी डबल डेकर जो बस इनॉग्रेट हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country is set to send its first female astronaut to space this year? इस साल तक निम्नलिखित में से वो कौन सा ऐसा देश है जो पहली अपनी जो महिला एस्ट्रोनॉट है उसे स्पेस में भेजेगा? तो इसका राइट आंसर है सऊदी अरेबिया। सऊदी अरेबिया वो देश है जो पहली बार अपनी महिला एस्ट्रोनॉट को स्पेस में इस साल भेजेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which date is National Women's Day observed in India? निम्नलिखित में से वो कौन सा ऐसा तारीख है जब नेशनल वुमेन्स डे भारत में मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है 13 February. देखिए इंटरनेशनल वुमेंस डे मनाया जाता है 8 मार्च को, नेशनल वुमेंस डे मनाया जाता है 13 February को। दोनों में फर्क है, ध्यान में रखिएगा। Next question, in which city did PM Modi inaugurate the national Adi Mahotsav on 16 February? निम्नलिखित में से वो कौन सी सिटी है जहाँ पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नेशनल आदि महोत्सव की शुरुआत करी 16 February को? तो इसका राइट आंसर न्यू दिल्ली है। न्यू दिल्ली में पीएम मोदी ने इनॉग्रेट किया है नेशनल आदि महोत्सव को। Next question, which country account for over 50% of foreign inward remittance to India? जितने भी हमारे यहाँ पे फॉरेन इनवर्ड रेमिटेंस आती है उसका 50% निम्नलिखित में से कौन से देश जो है वो अकाउंट करते हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन है that is US, UAE, UK and Singapore. Next question, on which date is World Radio Day observe? निम्नलिखित में से वो कौन सी ऐसी तारीख है जब वर्ल्ड रेडियो डे ऑब्जर्व किया जाता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी है, that is 13 February. Next question है, in which city is the largest air quality monitoring network in India to be installed? निम्नलिखित में से वो कौन सी सिटी है जहाँ पे भारत का सबसे बड़ा जो largest air quality monitoring network है वो इंस्टॉल किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर है मुंबई। मुंबई में भारत का सबसे बड़ा एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग नेटवर्क जो है उसे इंस्टॉल किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which state has allocated rupees 13,000 crore to implement the project of transferring water collected in the Chambal River to other districts? Chambal river में जितना भी वाटर कलेक्ट होगा उसको अदर डिस्ट्रिक्ट्स तक पहुंचाने के लिए निम्नलिखित में से ऐसी कौन सी स्टेट है जिसने इस प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए 1300 करोड़ रुपए तक का जो राशि है, धनराशि, वो एलोकेट की है? तो इसका राइट आंसर है राजस्थान। राजस्थान ने अभी 1300 करोड़ की जो राशि है उसे एलोकेट किया है एक प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट करने के लिए जहां पे जो ट्रांसफर वाटर है जो चंबल रिवर में कलेक्ट हो रहा है उसे बाकी डिस्ट्रिक्ट तक पहुंचाने का काम किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country recently partner with Indonesia, Malaysia, Thailand growth triangle joint business council? तो इंडोनेशिया, मलेशिया और थाईलैंड, इन तीन देशों के बीच में जो एक ग्रोथ ट्रायंगल है फॉर जॉइंट बिजनेस काउंसिल, उसे अभी हाल ही में किस देश ने पार्टनर किया है? तो इसका राइट आंसर इंडिया है। तो इंडिया ने अभी हाल ही में इंडोनेशिया, मलेशिया, थाईलैंड का जो ग्रोथ ट्रायंगल है जॉइंट बिजनेस काउंसिल, उसे क्या किया है, पार्टनर किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which date is international childhood cancer day observe? हमने कहा वर्ल्ड कैंसर डे 4 February, अब है इंटरनेशनल चाइल्डहुड कैंसर डे, तो ये कब मनाया जाता है? ये February 15 को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which state did Sonia Gokani become first women acting chief justice? निम्नलिखित में से वो कौन सी ऐसी स्टेट है जहाँ पे पहली जो वुमेन एक्टिंग चीफ जस्टिस है वो सोनिया गोकानी बनी है? तो इसका राइट आंसर गुजरात है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which neighbouring country of India partner with Russia for developing nuclear power? तो अभी हाल ही में देखा कि म्यांमार वो देश है जिसने एक पैक्ट साइन किया है रशिया के साथ न्यूक्लियर पावर को डेवलप करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is Nebraska sand hills where a new type of quasi crystal was discovered located? अभी हाल ही में नेब्रास्का के जो सैंड हिल्स हैं वहाँ पे एक नए तरीके का क्वासी क्रिस्टल जो है उसे डिस्कवर किया गया है। सवाल है कि ये नेब्रास्का सैंड हिल जो है ये निम्नलिखित में से कौन से देश में है, कहाँ लोकेट करते हैं? तो इसका right answer United States of America है। तो यूएसए का जो नेब्रास्का सैंड हिल है वहाँ पे एक नए तरीके का क्वासी क्रिस्टल जो है उसे डिस्कवर किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state UT is hosting India's first frozen lake marathon. इसको हमने एक अलग वीडियो में अच्छे से कवर किया है। इसका राइट आंसर लद्दाख है। तो लद्दाख में ये पहली भारत की फ्रोजन लेक मैराथन हुई है। इससे रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को हमने उस वीडियो में कवर किया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब एक बार उसे जरूर चेक करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, February 14 is marked as the anniversary of Pulwama attack, in which year did the attack occur. सवाल आपसे ये पूछा गया है कि 14 फरवरी को जो हमारे पुलवामा में अटैक हुआ था, जिसमें इतने ज़्यादा लोगों की, हमारे जो जवान थे उनकी शहीदी हुई, इस एनिवर्सरी को हर साल जो 14 फरवरी को मार्क किया जाता है। तो अब सवाल है कि ये जो पुलवामा अटैक था ये कौन से ईयर में हुआ था? तो इसका राइट आंसर 2019 है। ये जो पुलवामा अटैक है 2019 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which state has the election commission started mission 300 and my vote my Valentine campaign. अब निम्नलिखित में से वो कौन सी ऐसी स्टेट है जहां पे इलेक्शन कमीशन के लिए मिशन 300 और माय वोट माय वैलेंटाइन नाम की कैंपेन की शुरुआत करी? तो इसका राइट आंसर मेघालय है। मेघालय के लिए इलेक्शन कमीशन ने मिशन 300 और my vote my Valentine campaign को लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, by which year is the mass drug administration campaign expected to eliminate filariasis from India. अब निम्नलिखित में से वो कौन सा ऐसा ईयर है जब तक हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन कैंपेन की वजह से हमारे भारत में जो फिलेरियासिस है उसको एक्सटेंड, उसको एलिमिनेट कर दिया जाएगा? तो इसका राइट आंसर 2027 है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which bank announce the second global hackathon Harbinger 2023। निम्नलिखित में से वो कौन सा ऐसा बैंक है जिसने अपने सेकंड ग्लोबल हैकेथॉन हार्बिंगर 2023 को अनाउंस किया? तो इसका राइट आंसर आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है। Polity, history, economy, GK, geography, science, environment and ecology के तमाम Videos के लिए एक बार आप हमारी Playlists को जरूर चेक करिएगा। और देखो यार, इतनी लेंथी वीडियो बनाई है, बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है। अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अगर आपको लगे कि थोड़ी कमी है तो उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और ऐसे ही gk currentaffairs के वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you for watching.